Aslam alaikum everyone, this is Ali from Mastech और ये है smartphone award of 2020 on Mastech. बीस दो हज़ार बीस जो है वो कंप्लीट हो रहा है और भाई इस 2020 में हमने देखा कि बहुत सी कंपनीज बनी भी हैं, बहुत सी कंपनीज ने ग्रो भी किया और बहुत सी कंपनीज जो है वो एक्सपेरिमेंट भी करती रही हैं। Mid range segment, mid premium range segment, flagship series में बहुत सी डिवाइसेस देखने को मिली और इस साल ज़्यादा टेक्नोलॉजी को नहीं चेंज किया गया, बस आपको थोड़ा सा रिफ्रेश रेट और कैमरा से नंबर जो है वो देखने को मिले। लेकिन भाई बहरहाल इस 2020 को कवर करते हैं कि मेरी क्या चॉइसेस है, लेकिन मैंने साथ साथ इसी वीडियो में इम्बेंड करना मुनासिब समझा कि हमारी ऑडियंस क्या सोचती है, इस साल ऑडियंस की क्या चॉइसेस रही हैं, जिसके लिए हमने वोटिंग की थी अपनी वेबसाइट पर, जिधर आप लोगों ने काफ़ी जो है वो अप्रिशिएट किया, हमें पार्टिसिपेट भी किया और उस पर हमने गिव अवे भी अनाउंस किया था जो कि हम एंड पर अनाउंस करेंगे। और आज की इस वीडियो में मेरी चॉइसेस का भी आपको क्लियर हो जाएगा कि भाई इस साल मेरे लिए कौन से Best Phone रहे हैं, किस प्राइस ब्रैकेट में, और थोड़ी सी डिफरेंट कैटेगरीज को भी मैंने सेलेक्ट किया है। तो ज़्यादा बोर नहीं करते, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Audience Choices की, क्योंकि ऑडियंस की चॉइसेस क्या रही है और ऑडियंस की चॉइस सबसे पहले प्राइस होती है। तो मैंने प्राइजेस वाइज जो ये चॉइसेस रखी है, तो सबसे पहली कैटेगरी है most popular phone under 30 के Audience Choice. तो यहां पर नॉमिनीज है Samsung Galaxy A21s, Infinix Note 7, Note 8 और यहां पर Poco M3 और Redmi 9, Vivo Y20, Y30 और टेक्नो पोवा या कैमन 16 SC को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भाई टोटली थोड़ा सा डिफरेंट डिसीजन निकल कर आता है ऑडियंस की तरफ से, और इसमें ऑडियंस ही एक्चुअली में जज होती है जो कि पैसे खर्चती है और प्रोडक्ट को बाय करती है। और this award goes to Poco M3 and Redmi 9 from audience of Mastech. ये वो फेमस पॉपुलर फोन रहे हैं इस प्राइस ब्रैकेट में जो कि ऑडियंस की चॉइस रही है। 1600 के अराउंड अबाउट यहाँ पर वोटिंग की गई जो पोको M3 और पोको रेडमी 9 को, लेकिन भाई काफ़ी अच्छी चॉइसेस लोगों की Redmi Note Infinix Note 7 और Infinix Note 8 की तरफ भी रही है, जहाँ पर 1200 के राउंड अबाउट वोटिंग जो है Infinix Note 7 को भी मिला, तो ये रनर अप रहे हैं Infinix Note 7 या Note 8 सीरीज। लेकिन भाई अवार्ड जाता है पोको M3 और Redmi 9 सीरीज को। अगली कैटेगरी है Best Phone Under 45 के। ऑल्दो जो चालीस हजार रुपए की रेंज 2019 में, तो टैक्सेशन और बाकी करेंसी रेट्स की वजह से ये पैंतालीस हजार की होगी, लेकिन ऑडियंस क्या जो रिएक्ट करती है इस पर, कितने वोट करती है, जानते हैं अभी। तो यहाँ कैटेगरीज जो है निकल कर आती हैं। सबसे पहली कैटेगरी की बात की जाए तो हमने रखी थी Redmi Note 9 series, no Infinix Note 8 series दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर one and only Poco X3, फिर Samsung Galaxy A31, Realme 6 because इस रेंज का ट्रेंड सेटर फोन रहा है, Vivo S1 and S1 Pro। और भाई यहां भी बिल्कुल डिफरेंट अनएक्सपेक्टेडली जो है वो लोगों की चॉइस निकल कर आती है। This award goes to पोको X3, जो कि इस प्राइस ब्रैकेट का मोस्ट पॉपुलर डिवाइस रही है और शायद इस रेंज के अंदर सबसे ज़्यादा बिकने वाली डिवाइस भी हो गई है, बिकॉज लोगों की चॉइसेस रही है रिफ्रेश रेट, गेमिंग और बाकी कैमरा शैमरा। तो ये अवार्ड जाता है, दूसरा अवार्ड ऑडियंस की तरफ से जाता है Xiaomi को पोको X3 के अगेंस्ट। अब अगला अवार्ड, अगली जो कैटेगरी है वो हमने रखी है best phone, most popular phone under 60 के, बिकॉज आज से दो ढाई साल पहले तो भाई Flagship Phone इस रेंज में मिल जाते थे, बट अब हमें मिड प्रीमियम रेंज के अंदर वो फोन मिल रहे होते हैं जो कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक्सपीरियंस ऐसा प्रोवाइड कर रहे होते हैं जो कि एक फ्लैगशिप सीरीज का होता है। कैटेगरीज की बात की जाए तो यहाँ पर सबसे पहले रखा था हमने Xiaomi Note 10 Lite, Oppo Reno 4 series, Vivo V19 और V20, और Vivo जो अपनी V सीरीज इस प्राइस ब्रैकेट में लेके आता है। सैमसंग की तरफ से Galaxy A51 और भाई यहां पर Realme 6 Pro और 7 Pro को भी हमने रखा था। और ये अवार्ड ऑडियंस की जो चॉइस जाती है वो जाती है Xiaomi Mi Note 10 Lite को। नो डाउट अपनी प्राइस ब्रैकेट में कर्व डिस्प्ले, स्नैपड्रैगन 732G, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग, 64 मेगापिक्सल कैमरा, वो फील प्रोवाइड करता है ऑडियंस को या बायर को जो कि एक फ्लैगशिप लेवल में होती है, और परफॉर्मेंस में भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ा। तो ऑडियंस की चॉइस भाई आपके सामने है। और यहाँ अगर Xiaomi Note 10 Lite के वोट्स की बात कर ली जाए तो ये वोट लेता है 1803 के, और रनर अप है Galaxy A51 जिसको वोट डले भाई 417। तो अब भी ब्रांड लॉयल्टी जिंदा है पाकिस्तान की मार्केट में, तो सैमसंग को भी चाहिए कि भाई अपने जो ब्रांड लॉयल कस्टमर्स हैं उनके लिए और भी मजीद काम करें। और होप सो कि 2021 में ये ब्रांड जो है वो ज़्यादा अच्छा काम करेंगे। ये ऑडियंस की चॉइसेस हैं, अपनी चॉइसेस की बात करते हैं आगे चल के। अब बात करते हैं फ्लैगशिप सीरीज की, बिकॉज इस सीरीज में आपको फ्लैगशिप लेवल पर आके ज़्यादा चॉइसेस नहीं मिल रही होती, बस लिमिटेड ब्रांड्स की तरफ से देखने को मिलती हैं। और यहाँ हमने कैटेगरीज जो है उन्हीं फोन्स की रखी जो कि पाकिस्तान में ऑफिशियल टैक्स पे के होके आ रहे थे, वारंटी में आ रहे थे। मुझे पता है कि बहुत सारे दोस्त कहेंगे कि आपने वन प्लस के फ़ोन नहीं इंक्लूड किए या एप्पल iOS की डिवाइस को इंक्लूड नहीं किया, तो भाई स्मगल्ड फ़ोन को हम प्रमोट नहीं करते। हाँ, जब वन प्लस ऑफिशियली खुद आएगा तब हम ज़रूर अपने चैनल पर स्पेस देंगे। हाँ, अगर यहाँ पर जो एप्पल है वो अपना डायरेक्टली खुद आता है पाकिस्तान में, मैं किसी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू की बात नहीं करूंगा बिकॉज डिस्ट्रीब्यूशन सेटअप के साथ हमें ग्लोबली लॉन्च नहीं मिलती। अब एप्पल जो है वो दो महीने बाद या तीन महीने बाद जो है वो अब आके पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल किया गया और प्राइजेस भी काफ़ी आई हैं, इस वजह से मैं एप्पल की बात नहीं करूंगा और ऑडियंस की जो चॉइसेस हैं उसमें मैंने ज़्यादा एंड्रॉयड डिवाइसेज रखी हैं। Nominees are Galaxy Note 20 Ultra, Oppo Find X2 Pro, Xiaomi Mi 10, Oppo F2 Pro और S20 Ultra, Galaxy S20 Ultra। ये वो ऑप्शन थी जो कि ऑडियंस को हमने दी और ऑडियंस ने चूज किया भाई ब्रांड लॉयल्टी। और this award goes to Note 20 Ultra no doubt इस पर होना चाहिए था, बिकॉज मुझे लगता है कि इस साल का ये काफी खूबसूरत और प्रीमियम फील वाला फोन है, लेकिन पाकिस्तानी मार्केट की ये रियलिटी कि भाई एक्सिनोस का हार्डवेयर आता है एट जीबी रैम के साथ, इस वजह से शायद कुछ ब्रांड लॉयल्टी टूटी हो सैमसंग की, लेकिन सैमसंग को काम करना चाहिए कि भाई आप अब स्नैपड्रैगन के हार्डवेयर लेके आओ, या मोस्ट प्रॉब्ली अब जो एस सीरीज में हमें एक्सिनोस 2100 या जो प्रोसेसर देखने को मिले ज़्यादा ऑप्टिमाइज मिले, लेकिन फिर भी रैम और रोम के वेरिएंट पर भी आके लोगों को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, और जो दो लाख रुपए एक्सपेंस कर रहा हो तो उसको एटलीस्ट यहाँ पर बारह जीबी रैम जो है वो रिक्वायर्ड होती है। और मेरी फ्लैगशिप सीरीज कौन सी फेवरेट है ये आगे चल के हम बात करेंगे। And this award goes to Samsung Note 20 Ultra from audience. अब ये तो बात हो गई ऑडियंस की, बात करते हैं कुछ एक और ऑप्शन की जो कि मुझे इंटीग्रेट करना ज्यादा बेटर लगा। अब ये वो कैटेगरी है जो मैं कि हर प्राइस ब्रैकेट में रखता तो वीडियो काफी लंबी हो जाती है और ट्रॉफीज बहुत सारी हो सकती है और शायद हम उसमें कुछ जस्टिफिकेशन भी ना दे पाते, लेकिन ये कैटेगरी रखना इसलिए जरूरी है कि जो कि मिड रेंज सेगमेंट है, जो कि मीडियोकर तबका है पाकिस्तानी मार्केट का, जो कि ज्यादा फोन्स को बाय करता है, उनकी चॉइसेस क्या है। और इसमें मैंने ऑफलाइन मार्केट की रियलिटी, ऑनलाइन मार्केट की रियलिटी और भाई अपने चैनल के व्यूज को भी काउंट किया है। और ये कैटेगरी है best selling smartphone under 35 के कह लें या 30 के कह लें, क्योंकि ये वो रेंज है जहां पर हर दूसरा पर्सन पाकिस्तानी चाहता है कि भाई मुझे अच्छी डिवाइस चाहिए और उसकी ज़्यादातर प्रायोरिटी होती है सुपर एमोलेड डिस्प्ले। अब ये डिवाइस 2019 में लॉन्च की गई थी और जब लॉन्च की गई थी तब आपको कुछ छह जीबी आठ जीबी वाला वेरिएंट मिल रहा था, और मैंने तब भी कहा था कि अगर ये फ़ोन चार जीबी वाले वेरिएंट में तीस हज़ार के अराउंड आता है तो सबसे ज़्यादा बिजनेस कर पाएगा, और वो रियलिटी थी। वो है वीवो एस वन। तो best selling smartphone of mid range क्या लें, वो है वीवो एस वन, और ये अवार्ड जाता है वीवो को एस वन के अगेंस्ट Best Selling phone के, बिकॉज ये रियलिटी है कि भाई हर दूसरे घर में कोई ना कोई एक वीवो एस वन फिर रहा है अपने एमोलेड डिस्प्ले के हिसाब से। बाकी स्पेसिफिकेशन की मैं बात नहीं करता, काफ़ी पुरानी होगी, लेकिन बाकी ओवरऑल ये फ़ोन इस साल सबसे ज़्यादा बिका, ऑल्दो कुछ दो तीन महीने पहले इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया, लेकिन अभी भी लोग वीवो एस वन की डिमांड करते हैं। तो ये थी मार्केट की रियलिटी, ऑडियंस की रियलिटी। अब आ जाते हैं अपनी रियलिटी में वापस कि मुझे इस साल क्या-क्या फोन किस किस कैटेगरी में बेटर लगे। ऑल्दो मेरी दूसरे यूट्यूबर से जो कैटेगरीज हैं वो थोड़ी सी डिफरेंट होंगी, बिकॉज मैं थोड़ा सा लॉजिकल काम करने का आदी हूँ और 2020 में मैंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश की कि आप लोगों को लॉजिकली समझा सकूँ, लॉजिकली अपना कॉन्टेंट डिलीवर कर सकूँ। तो यहाँ मैंने कुछ कैटेगरीज प्राइस वाइज जो है वो एडजस्ट की हैं। तो सबसे पहली कैटेगरी आ जाती है बजट रेंज, या आप इसको कह सकते हैं कि भाई मिड रेंज का जो है सस्ता जो रेंज है वो वाली बीस हज़ार रुपए की रेंज के अंदर हमें इस साल बहुत सी डिवाइसेस देखने को मिली। मेरी क्या चॉइसेस रही है वो मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि इस साल हमने देखा कि इस सीरीज इस रेंज के अंदर हम लोगों ने बहुत से ब्रांड्स की तरफ से कुछ अच्छी स्पेसिफिकेशन भी देखी, लेकिन टिल नाउ 2020 एंड हो रहा है, बहुत से ब्रांड पंद्रह से बीस हजार रुपए की रेंज के अंदर दो जीबी बत्तीस जीबी का वेरिएंट प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि मुझे नहीं लगता कि इस प्राइस सेगमेंट को जस्टिफाई करता है, क्योंकि ये वो प्राइस ब्रैकेट है, ये वो प्राइस सेगमेंट है जहां ऑफलाइन मार्केट हो या ऑनलाइन मार्केट हो, पाकिस्तान के अंदर 25% यूजर इस प्राइस ब्रैकेट का है।
जो कि मीडियोकर तबके से थोड़ा सा नीचे वाला होता है, जिसकी जो अर्निंग है वो कम है, जो पंद्रह बीस हज़ार रुपये की तनख्वाह लेता है या तीस हज़ार की तनख्वाह लेता है, वो अफोर्ड करता है पंद्रह से बीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर। और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि अगले साल हमें ब्रांड्स की तरफ से इस प्राइस सेगमेंट में कुछ अच्छी डिवाइसेस भी देखने को मिले। ऑल्दो इस साल हमें बहुत सा कंपटीशन देखने को मिला, लेकिन बहुत सी इंप्रूवमेंट भी कुछ ब्रांड्स की तरफ से देखने को मिली। जैसे कि इन्फिनिक्स ने पहले हीलियो पी ट्वेंटी टू के साथ दोस्ती की हुई थी, लेकिन इन्फिनिक्स ने रैंडमली अपने आप को चेंज किया। रियलमी की तरफ से रियलमी सी थ्री इस प्राइस ब्रैकेट का पहला फोन था जो कि गेमिंग सेंट्रिक फोन था। ऑल्दो इस प्राइस सेगमेंट में कोई भी फोन मुझे ऐसा नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कुछ कैमरा सेटअप अच्छा लेके आता है। तो मेरी चॉइस, मेरी mastech की जो चॉइस है अंडर ट्वेंटी के, वो दो फोन के अंदर टाई होने वाली है। एक है इन्फिनिक्स का हॉट टेन, MediaTek Helio G seventy gaming अच्छी मिलती है, डिस्प्ले पंच होल डिस्प्ले मिलता है, कोई नॉच नहीं है। मुझे पता है कि दोस्त मेरे कह रहे होंगे यार रेडमी नाइन को क्यों नहीं चूज किया आपने, टेन एटी पी रेजोल्यूशन जरूर है बट ड्यू ड्रॉप नॉच है, मुझे थोड़ा सा ट्रेंडी डिजाइन चाहिए था और गेमिंग थोड़ी सी बेटर चाहिए थी। तीन जीबी वाला वेरिएंट मुझे लगता है कि अपडेट की ज़रूरत है और रेडमी को काफ़ी ज़्यादा फीडबैक हमने दिया हुआ है, बट रेडमी स्टिल इस चीज़ को इग्नोर कर रहा है या शायद पाकिस्तान के अंदर जो है वो अपडेट नहीं आएगी। तो गेमिंग एक्सपीरियंस तीन जीबी बत्तीस जीबी रेडमी नाइन के साथ उतना बेटर नहीं रहा। हाँ, इन्फिनिक्स हॉट टेन के साथ मेरा बेटर रहा, लेकिन यहाँ टाई होने वाला दूसरा फ़ोन है भाई, वो है टेक्नो कैमन फिफ्टीन। अनएक्सपेक्टेडली उसकी वजह यह है कि ये पाकिस्तानी मार्केट का सबसे चीपेस्ट फ़ोन है जो कि साढ़े उन्नीस से बीस हज़ार रुपये में अब मार्केट में अवेलेबल भी है या बिक भी रहा होगा या ख़त्म भी हो गया होगा। बहरहाल ये फ़ोन पाकिस्तान का सबसे सस्ता फ़ोन था जो कि 48 मेगापिक्सल कैमरा सेटअप, एक अच्छी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी भी लेके आता है और बिल्ड क्वालिटी बड़ी मैटर करती है, और साथ के साथ डिजाइन भी अच्छा लेके आ रहा था, पंच होल डिस्प्ले था जहां पर फ्रंट साइड पर कुछ 16 मेगापिक्सल का सेंसर था। ऑल्दो गेमिंग परफॉर्मेंस उतनी बेटर नहीं थी, तो गेमिंग के हिसाब से इन्फिनिक्स हॉट टेन मुझे ज़्यादा बेटर लगा, जिससे मेरा एक्सपीरियंस बेटर रहा। और भाई कैमरा के हिसाब से इस प्राइस पैकेट में मुझे लगता है कि कैमनो टेक्नो कैमन 15 जो है वो ये अवार्ड लेके जाता है। तो this award go to both of these brand, Infinix Hot 10 and Tecno Camon 15। और भाई अगली कैटेगरी जो मैं अपनी तरफ से अनाउंस करने जा रहा हूं, जो मुझे लगता है कि प्राइस सेगमेंट जो है ना वो बड़ा मैटर करता है, वो है best phone Mastech choice under thirty K। अब इस प्राइस ब्रैकेट में भी बहुत सी डिवाइसेस लॉन्च की गई, कहीं कुछ कैमरास, कहीं कुछ रिफ्रेश रेट, लेकिन भाई इस रेंज के अंदर जब हम आते हैं पच्चीस से तीस हज़ार रुपए की रेंज के अंदर, हमें दो से तीन चीज़ें बहुत मैटर करती हैं, डिज़ाइन के साथ साथ परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस के साथ साथ कैमरा। डिस्प्ले से हम कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं। ऑल्दो Redmi 9 और Poco M3 इस प्राइस ब्रैकेट में वाहिद फोन है जो कि टेन एटी पी रेजोल्यूशन के साथ आ रहे हैं। यहाँ हमने टेक्नो कैमन 15 Pro भी देखा जो कि पॉपअप कैमरा के साथ था, बट वहां पर परफॉर्मेंस इतनी बेटर नहीं थी। लेकिन भाई मेरी चॉइस थोड़ी सी डिफरेंट होती है, बिकॉज जब तक मैं फोन को यूज नहीं करता उसके बारे में ओपिनियन नहीं बना सकता। और मुझे ये लगता है कि इन्फिनिक्स ने इस प्राइस ब्रैकेट में काफी इंप्रूवमेंट की है अपनी इन्फिनिक्स नोट सेवन सीरीज के बाद, जहां पर मुझे लगा कि भाई इन्फिनिक्स जो है ना वो इस प्राइस ब्रैकेट में काफी कैप्चर कर रहा है और ये मार्केट की रियलिटी है।
सबसे ज़्यादा इन्फिनिक्स का बिकने वाला भी फ़ोन यही है और मुझे भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, वो है इन्फिनिक्स नोट 7। और अवार्ड मास्टेक की चॉइस का जाता है अंडर 30 के best phone of 2020 Infinix Note 7। Congratulation Infinix के आज आप मास्टेक के चैनल पर एक अवार्ड लेके जाते हो, और वो भी अपने इन्फिनिक्स नोट 7 की वजह से। उसकी वजह यह है कि भाई यहाँ पर हमें कुछ अच्छा डिजाइन मिल रहा था, एक बिल्कुल हटके डिजाइन था और कैमरा सेटअप मुझे काफी बेटर लगा। मैं रेडमी 9 से अगर कंपेयर करूँ तो वहां पर 8 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप है। हाँ, यहाँ पर मुझे ओप्पो A53 थोड़ा सा बेटर लगा कैमरा सेटअप में, बट परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन 460 मिल रही थी और साथ के साथ ओप्पो A53 का स्टॉक भी उतना मार्केट में अवेलेबल नहीं किया गया। तो रियलिटी ये है कि MediaTek Helio G70, 48 megapixel, trendy design, 18 watt की फास्ट चार्जिंग, तो ओवरऑल ये फोन मुझे लगता है कि डिजर्व करता है Best Phone Under 30 का 5 के मास्टेक चॉइस। और इस पर मुझे लोगों का फीडबैक भी काफ़ी प्रॉपर आया। तो मेरे लिए रेजोल्यूशन मैटर नहीं करती, परफॉर्मेंस, डिज़ाइन और कैमरा काफ़ी मैटर करता है। और उसके बाद आ जाती है भाई कि 40 से पैंतालीस हज़ार रुपये कैटेगरी। ऑल्दो 2019 में हमने देखा कि चालीस हज़ार रुपये की कैटेगरी काफ़ी जो थी एग्रेसिव थी, बट करेंसी एक्सचेंज और टैक्सेशन की वजह से ये रेंज भी जो है वो चार पाँच हज़ार इस साल हमें महंगी होती हुई मिली। लेकिन काफ़ी ब्रांड ने काफ़ी प्रोडक्ट्स इस प्राइस ब्रैकेट में लॉन्च की गई और सब ब्रांड्स की कोशिश ये थी कि भी हम यूज़र का जो एक्सपीरियंस है वो इस प्राइस ब्रैकेट में ज़्यादा इन्हेंस कर सकें। वीवो की तरफ से सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिए गए, लेकिन परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन 665 या 660 इस टाइप के लॉन्च किए गए। ऑल्दो आठ जीबी की रैम थे और ओप्पो की तरफ से भी सेम सिनेरियो रहा। सुपर एमोलेड डिस्प्ले को जरूर कंसिडर किया गया और उन यूजर को जरूर कंसिडर किया गया जो कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले चाहिए। लेकिन ये जो प्राइस ब्रैकेट है, इस प्राइस ब्रैकेट में मेरी चॉइसेस थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं। मैं सुपर एमोलेड डिस्प्ले से कॉम्प्रोमाइज कर सकता हूं, लेकिन भाई मैं परफॉर्मेंस से कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता, कैमरा परफॉर्मेंस से नहीं कर सकता, फास्ट चार्जिंग से नहीं करता कर सकता। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, मैं बहुत ज़्यादा टची हूं बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से। मुझे बिल्ड क्वालिटी, हैंड फील जो है ना, उस पर बहुत ज़्यादा जो है कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना इस प्राइस ब्रैकेट में आके। और इस साल हमने देखा, बल्कि लास्ट ईयर भी हमने देखा था कि Redmi Note 8 Pro जो कि 15 अक्टूबर को लॉन्च किया गया था और मिड ऑफ दिस ईयर ये बिकता रहा है। ऑल्दो पोको X3 भी इस प्राइस ब्रैकेट में आता है, लेकिन मेरी चॉइस थोड़ी सी डिफरेंट होगी। मेरी चॉइस ये है कि मैं ये अवार्ड देना चाहूंगा Xiaomi को Best Phone Under 45 के Mastech Choice goes to Redmi Note series, not a single phone. मैं पूरी सीरीज को देना चाहूंगा। उसकी वजह यह है कि Note 8 Pro को ग्लास बिल्ड क्वालिटी में लॉन्च किया गया, गोरिल्ला ग्लास 5 में, MediaTek Helio G90T, gaming अच्छी मिल रही थी, कैमरास अच्छा मिल रहा था और उस टाइम का Best Selling Phone भी था। लेकिन भाई जैसे ही हमने मिड में देखा कि Redmi Note 9 series, Note 9 Pro, Note 9s और Note 9 को लॉन्च किया गया, number of variety, number of models को दिया गया। जिसके पास 30 से पैंतीस हजार है वो Redmi Note 9 लेता है, जिसका 35 से चालीस हजार है वो लेता है Redmi Note 9s, जिसको फास्ट चार्जिंग या चौसठ मेगापिक्सल की ऑप्शन चाहिए वो Redmi Note 9 Pro को लेता है और Snapdragon 720G दोनों ही वेरिएंट्स में मिलता है, 9s और 9 Pro में, जो कि हमें अस्सी हज़ार रुपए की रेंज और साठ हज़ार रुपए की रेंज में भी देखने को मिलता है। और साथ के साथ यहाँ पर हमें फास्ट चार्जिंग और बिल्ड क्वालिटी बड़ी मैटर करती है भाई, बहुत मैटर करती है मेरे लिए। और जो प्रीमियम फील इन फोन्स में आती है, जितनी ऑप्टिमाइजेशन मुझे इन फोन में बेटर मिली, वो मुझे किसी भी डिवाइस में इस रेंज के अंदर वो फील टोटली जिसको कहते हैं ना कि पैकेज, वो देखने को नहीं मिली। तो ये अवार्ड जाता है मेरी तरफ से Xiaomi की Redmi Note series को। और भाई साठ हजार रुपया <laughs> 2018 में इस रेंज के अंदर हमें फ्लैगशिप फोन मिलते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली भाई कि पाकिस्तान का जो सीन है वो बिल्कुल डिफरेंट है। कभी भी कुछ भी हो जाता है करेंसी के साथ, कभी भी कुछ भी हो जाता है टैक्सेशन के साथ, और पीटीए भाई बहुत सख्त हो गया, जिसकी वजह से हमें जो मिड प्रीमियम रेंज थी वो साठ हज़ार रुपये की चलेगी, ऑल्दो किसी ज़माने में ये फ्लैगशिप थी। लेकिन भाई इस साल हमने देखा कि इस प्राइस ब्रैकेट में वीवो अपना वी सीरीज फ्लैगशिप सीरीज जो पाकिस्तान में लाता है, सुपर वाले वेरिएंट्स या ऊपर वाले फोन नहीं लाता, लेकिन ओप्पो रेनो सीरीज इस रेंज के अंदर लेके आता है। और वहीं Xiaomi Note 10 Lite जो कि ऑडियंस की चॉइस रही है वो लॉन्च किया गया। और यहां पर हमें Realme 6 सीरीज का 6 और 6 Pro भी देखने को मिला। लेकिन भाई मेरी चॉइस थोड़ी सी डिफरेंट होती है। मैंने कहा ना कि मैं बिल्ड क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करता। ऑल्दो जो Xiaomi Note 10 Lite है वो Gorilla Glass 5 का बिल्ड क्वालिटी है, लेकिन कर्व डिस्प्ले है, एक्सीडेंटल टच और थोड़ा सा मुझे लगा कि ज़्यादा सेंसिटिव फोन है, दैट्स वाई मेरी चॉइस वहां नहीं जाती। मेरी फाइनल चॉइस बड़ी अजीब सी होगी बात, लेकिन बहुत सारे दोस्तों जो मुझे मिल चुके हैं वो जानते हैं कि मैं ये फ़ोन चला रहा हूँ, और उसकी चलाने की वजह ये है कि मुझे इस फ़ोन के अंदर ये प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज मिला, कैमरा अच्छा देखने को मिला, इवन दो डिस्प्ले भी अच्छा देखने को मिला। तो ये है मेरी चॉइस अंडर सिक्सटी के मास्टेक की चॉइस है वीवो वी नाइनटीन। अब उसकी वजह यह है कि भाई यहाँ गोरिल्ला ग्लास 6 की बिल्ड क्वालिटी फील ज़बरदस्त आती है, और जो सिल्वर कलर है वो भी अच्छा है, ब्लैक कलर भी अच्छा है। और भाई यहाँ पर स्लिम एंड स्लीक डिज़ाइन है, और उसके बाद कैमरा बम्प बहुत अच्छा देखने को मिलता है, कैमरा सेटअप बहुत अच्छा देखने को मिलता है, बुके वीडियोस भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, और सुपर एमोलेड डिस्प्ले। और बाकी सब फोन्स के आपको बिल्कुल लेफ्ट कॉर्नर पर पंच होल मिलता है, तो यहाँ पर राइट साइड पर मिलता है, तो मैं थोड़ा सी डिफरेंट जो है वो प्रोडक्ट को पसंद करता हूँ। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल रहा है, तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग और स्नैपड्रैगन 712 मुझे इस फोन के अंदर काफी ऑप्टिमाइज मिला, कोई लैग कोई स्टटर नहीं है। हाँ मैं इसमें गेमिंग नहीं करता, ये मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। बाकी कैजुअल यूजेज मेरा सारा इस फोन पर है, जहां पर मुझे बैटरी बैकअप और ऑप्टिमाइजेशन काफी बेटर मिली। और ये अवार्ड जाता है Vivo V19 को just because of optimization, look, feel and all the things I need. मुझे एक्सीडेंटल टच नहीं इस फोन में देखने को मिलते, तो ये अवार्ड है वीवो के लिए। वेल, दोस्तों अगली कैटेगरी बड़ी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अगर साठ हज़ार रुपये एक्सपेंस कर रहे हैं तो क्यों ना तो कोई आठ दस हज़ार रुपये और अरेंज कर लें, और जिसके पास कुछ पैसे होते हैं वो अरेंज कर लेता है। वो है best phone of the year under seventy K Mastech की क्या चॉइस रही है। बहुत सारे दोस्तों ने सही गेस कर लिया। क्या दोस्तों मेरी चॉइस इस रेंज के अंदर अनडाउटली अनएक्सपेक्टेडली तो नहीं कहूंगा क्योंकि सबको पता है कि इस रेंज के अंदर अब कौन सा Best Phone है, वो है Xiaomi Mi 10T। Flagship level processor, Snapdragon 865, camera काफी बेटर, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, फास्ट चार्जिंग और हमें वो सारी चीजें देखने को मिलती हैं इस डिवाइस में जो कि हम एक, एक लाख रुपए या अस्सी हज़ार रुपए की डिवाइस में देखने को मिलते हैं। और बहुत सारे दोस्त कहेंगे यार अली भाई आप आईपीएस पैनल की क्यों इतनी तारीफ करते हैं, यार सच में इस फोन के अंदर फील नहीं आया मुझे कि भाई ये जो फोन है वो कोई आईपीएस पैनल है या परफॉर्मेंस में लैग मिल रहा है, और मैं गेमिंग कैमराज वो भी इस फोन में यूज कर रहा हूं। तो सत्तर हजार रुपए की रेंज के अंदर मेरी choice under seventy K best choice award goes to Xiaomi Mi 10T undoubtedly. Congratulations Xiaomi, you have got a one more award from Mastech. और अगली कैटेगरी सत्तर हजार से दस हजार रुपये ऊपर आ जाती है। मतलब भाई हर दस हजार बाद हमें कुछ नंबर ऑफ चॉइसेस जो है ना वो मिल रही है, लेकिन ये जो अस्सी हजार की चॉइसेस है इसमें ज्यादातर हमें यूज फोन मिल रहे होते हैं। और मैं फिर कहूंगा कि आईओएस को मैं इसलिए स्पेस नहीं देता कि ऑफिशियल नहीं आता Pakistan में, स्मगल्ड होके आता है और स्मगलिंग के खिलाफ है भाई। अगर तो टैक्स प्रॉपर पे करते हैं, मुझे पता है कि एयरलिंक की वारंटी में आता है, बट ये सीन है कि भाई जब दो तीन महीने गुजर जाते हैं तो एयरलिंक को पता लगता है कि अभी अब लाना है Pakistan में, तब वो लेके आता है। अगर ग्लोबल लॉन्च के साथ एप्पल लेके आएगा तो नेक्स्ट ईयर स्पेस मेरे चैनल पर मिलेगी, अदरवाइज Pakistan के अंदर हम एंड्रॉयड डिवाइसेस को प्रमोट करते रहेंगे, एप्पल को कोई भी प्रमोशन देखने को नहीं मिलेगी। तो अगली कैटेगरी है most premium and light weight phone of the year Mastech choice. ये अनडाउटली एक ही फोन ले जाता है। उसकी वजह यह है कि मुझे पता है कि इस फोन के अंदर इतनी परफॉर्मेंस उस लेवल की नहीं है जो कि हमें Mi 10T में देखने को मिल रही है, बट यार इस फोन के अंदर मुझे फील आया कि यार मैंने कोई अच्छा फोन बाय किया है, वो है Oppo Reno 4 Pro। Because of its 90 hertz refresh rate, LED panel के साथ आता है और काफी कर्व डिस्प्ले रखा गया। और ओप्पो की तरफ से ये एक लाख रुपए की रेंज से नीचे नीचे अस्सी हजार रुपए की रेंज में हमें ऑफलाइन मार्केट में मिल रहा था, जहां पर कर्व डिस्प्ले और डिजाइन काफी बेटर, फील काफी बेटर मिल रही थी। पैंसठ वाट की फास्टेस्ट चार्जिंग मिल रही थी जो कि हमें एक लाख अस्सी हजार रुपए की रेंज में या सत्तर हजार रुपए की रेंज में फाइंड एक्स टू प्रो में भी देखने को मिली। ऑल्दो वो बिल्ड क्वालिटी या वो कैमराज नहीं होंगे, लेकिन मुझे स्लिम लाइट वेट 165 ग्राम का वेट और यहाँ पर 7.8 एम एम टाइप की यहाँ पर हमें थिकनेस मिल रही थी, तो फील आती है इस फोन में कि भाई ये फोन जो है वो 80,000 में कुछ जस्टिफिकेशन देता है, लेकिन परफॉर्मेंस शायद कॉम्प्रोमाइज्ड है। बट आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी का वेरिएंट मिलता है। तो this award go to Oppo because of Oppo Reno 4 Pro। अब इससे पहले कि हम कुछ फ्लैगशिप फोन्स की बात करें या फ्लैगशिप किलर डिवाइसेस की बात करें या हम बात करें कि भाई हमारा फाइनल वर्डिक्ट क्या है, कौन सा ब्रांड हमें इस साल पसंद आया, उससे पहले बात कर लेते हैं। एक छोटा सा एक पॉइंट था जिसको मैं जरूर इंक्लूड करना चाह रहा था, वो है ट्रेंडी डिजाइन।
सब ब्रांड्स ने कोशिश तो की कि हम अच्छा सेट, अच्छा डिज़ाइन दे सकें, अच्छी स्पेसिफिकेशन दे सकें, लेकिन यार ये स्लिम फोन ज़रूर दिए, लेकिन कॉम्पैक्ट साइज या स्लिम डिज़ाइन या एक अलग दिखने वाला डिज़ाइन मुझे बहुत कम डिवाइसेस में देखने को मिला। अब इसमें कोई प्राइस सेगमेंट नहीं है। अब इस फोन को डेडिकेटेड शॉर्ट आउट या अवार्ड मैं इस सेंस में देना चाह रहा हूं कि ये फोन बिल्कुल टोटली एक डिफरेंट स्ट्रेटजी, एक ट्रेंडी डिजाइन जिसको हम कह सकते हैं या बिल्ड क्वालिटी कह सकते हैं, वो लेके आता है, एक डिफरेंट फील लेके आता है। वो है वीवो का V20। अनडाउटली ये डिज़ाइन मुझे इस साल का सबसे बेस्ट डिज़ाइन लगा, जहां पर camera implement, colour implement, feel, हाँ मुझे पता है कि नॉच डिस्प्ले है बट कॉम्प्रोमाइजेबल है, जिसको कॉम्पैक्ट साइज चाहिए, जिसको डिज़ाइन डिफरेंट चाहिए, कुछ चीज़ें बेटर चाहिए तो भाई यहाँ पर कर सकता है कॉम्प्रोमाइज। लेकिन भाई नो डाउट ये ट्रेंडी डिज़ाइन है हमारे लिए इस साल का। मास्टेक की चॉइस जाएगी trendy design of the year under 60 के भी कह सकते हैं आप, वो है वीवो का V20। And this award goes to once again in that price segment Vivo. हाँ गेमर्स, मुझे पता है <laughs> आप इस टाइम वेट कर रहे हैं कि अली भाई को गेमिंग डिवाइस चालीस हजार रुपए में कौन सी बेटर लगी, और यहाँ मुझे लगता है कि जितने गेमर्स ने मुझे इस साल देखा है उनको पता है कि अली भाई को इस रेंज के अंदर गेमिंग डिवाइस कौन सी अच्छी लगी। लेकिन उससे पहले इन्फिनिक्स की मुझे काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट लगी, जहाँ पर 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिला, लिक्विड कूलिंग मिली जीरो एट सीरीज में, और साथ के साथ हमें इसी रेंज के अंदर उसने 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ साथ 33 वॉट की चार्जिंग, अच्छी इंप्रूवमेंट थी। बट मीडियाटेक हीलियो जी नाइनटी टी उतने लेवल पर हमें फ्रेम रेट नहीं प्रोवाइड कर रहा था जो कि हमें Realme 6 सीरीज या हमें Redmi Note 8 सीरीज में देखने को मिली, Note 8 Pro में देखने को मिली। और best gaming device of the year under 40K, seriously ये अवार्ड मैं एक कंपनी को नहीं देना चाहता। उसकी वजह यह है कि भाई बहुत सी चेंजिंग हमें देखने को मिली इस साल और बहुत सा ट्रेंड सेटिंग भी देखने को मिली। तो यहां पर ये अवार्ड जाता है दो कंपनीज को। पहला अवार्ड जाएगा भाई Poco X3 and Redmi Note 8 Pro. Note 8 Pro was the first phone in that price segment जिसमें हमें एक्सट्रीम फ्रेम रेट 60 FPS का गेम प्ले, अच्छा गेम प्ले मिल रहा था, लेकिन रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज का था। और भाई यहाँ पर काफी जबरदस्त किस्म का गेमिंग एक्सपीरियंस है और अब तक जितने भी गेमर यूज कर रहे हैं Note 8 Pro को, वो मेरी बात को बिल्कुल एग्री कर रहे होंगे। और Poco X3 is the first phone with Snapdragon 732G with dual speaker, liquid cooling technology भी मिल रही थी, Note 8 Pro में भी ऑल्दो मिल रही थी। तो ये अवार्ड, पहला अवार्ड मैं देना चाहूंगा Note 8 Pro और Poco X3 को। लेकिन अगली कंपनी को मैं इसलिए देना चाहूंगा because it's a trend setter in a Pakistan market. It was a trend setter but अब ट्रेंड सेटर नहीं है, वो है Realme 6। नो डाउट इस फोन के अंदर भी गेमिंग हमें काफी बेटर देखने को मिली, ऑल्दो इस फोन में हीटिंग इशू जरूर थे, लिक्विड कूलिंग नहीं लगाई गई थी, लेकिन भाई जैसे जैसे ऑप्टिमाइज, जैसे जैसे अपडेट आती रही है, जो Realme का गेमिंग बूस्टर है, गेमिंग स्पेस है, वो हमें काफी ऑप्टिमाइज मिला और काफी अच्छा गेम प्ले रहा मेरा Realme 6 में। तो ये थे वो दो अवार्ड जो कि 40K की रेंज में मुझे लगता है कि गेमिंग डिवाइस के हिसाब से डिजर्व करते हैं।
आ जाओ भाई फ्लैगशिप किलर्स पे। फ्लैगशिप किलर्स की बात करते हैं तो भाई इस साल हमने देखा कि Poco F2 Pro, Mi 10 और इस तरह की डिवाइस, लेकिन Mi 10 डेढ़ लाख की रुपए डिवाइसेस थी। फ्लैगशिप किलर को हम सेवेंटी थाउजेंड में भी कह सकते हैं, लेकिन वो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि भाई जो एम आई टेन टी है वो एक फ्लैगशिप किलर डिवाइस है। यहाँ रियलमी जो था X three super zoom that was, but उसमें हमें कुछ इश्यूज ज़रूर देखने को मिले। आईपीएस पैनल के साथ ब्राइटनेस उतनी लेवल की एडजस्ट नहीं की गई थी। लेकिन एक ऐसी डिवाइस है जो कि मुझे लगा कि भाई ये अच्छा इंप्लीमेंट है इस साल का और मजीद इसको और भी एग्रेसिव लाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आप सही समझ रहे हैं, जब हम एक लाख रुपए की रेंज में कोई प्रोडक्ट लेने जाते हैं तो एक बार ज़रूर सोचते हैं ब्रांड लॉयल्टी को, और ये डिवाइस है सैमसंग S20 फैन एडिशन। जी हाँ दोस्तों, मुझे पता है कि आप लोग कह रहे होंगे कि अली भाई आपने ये क्यों चूज़ किया। अब उसकी चूज़ करने की वजह भाई फ्लैगशिप सीरीज वाला परफॉर्मेंस एक्सिनोस का ऑल्दो था, लेकिन भाई कैमरा काफ़ी ज़्यादा बेटर मिला और यहाँ पर फील आती है कि आप कोई नोट सीरीज का लाइटर वेरिएंट, एस पेन नहीं था बस इस फोन में, बाकी हमें वो सारी स्पेसिफिकेशन मिल रही थी जो कि हम एक फ्लैगशिप लेवल से एक्सपेक्ट करते हैं। और जो ये फ्लैगशिप लवर, जो फ्लैगशिप फोन बाय करते हैं ना, ये बड़े चूजी होते हैं, इनकी बड़ी नेचर डिफरेंट होती है। कोई कहता है कि भाई मुझे ज़रा स्लिम फोन चाहिए, कोई कहता है फ्लैट चाहिए, कोई कहता है कर्व स्क्रीन चाहिए। तो मुझे ये लगता है कि ये सेल्स में हमें दराज पर पचानवे हज़ार एक लाख रुपए का भी देखने को मिलता रहा। अगर मैं इसको कंपेयर करूं गैलेक्सी एस टेन, इसकी जो लास्ट जनरेशन थी जो कि हमें एक साल पहले देखने को मिली, तो मुझे ज़्यादा अच्छी फील आई। इवन दो S20 जो था छोटा वेरिएंट S20 सीरीज का, उससे भी मुझे यहाँ पर फील ज़्यादा बेटर मिली, इवन दो परफॉर्मेंस भी काफ़ी बेटर मिली और कैमरा में काफ़ी बेटर मिला और I P sixty eight की रेटिंग मिलती है और प्राइस अनएक्सपेक्टेडली जो है ना वो ब्रांड ने, दी ब्रांड ने काफ़ी एग्रेसिव रखी। तो ये award the most affordable flagship device of the year, affordable flagship device of the year Samsung Galaxy S20 fan edition को जाता है। कॉन्ग्रेचुलेशन सैमसंग, पहला अवार्ड आ रहा है आपको। और अब बारी आती है मास्टेक की क्या चॉइस रही है फ्लैगशिप सीरीज में। फ्लैगशिप सीरीज में यार चॉइसेस ही नहीं थी, मतलब छोटी छोटी चॉइसेस थी। नोट ट्वेंटी अल्ट्रा और हमें जो है मी टेन मिल रहा था, मी टेन मिल रहा था और साथ के साथ हमें फाइंड एक्स टू प्रो देखने को मिल रहा था। बट मेरे लिए इनमें से चूज करना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था, because find x to pro को मैं इसलिए चूज कर रहा हूं, मुझे पता है कि आप लोग जानते होंगे कि मैं फाइंड एक्स टू प्रो को चूज करूंगा। चूज करने की वजह यह कि भाई ceramic build quality, periscopic lens, Snapdragon 865 with बारह जीबी रैम के साथ हमें मिल रहा था और नो डाउट यहाँ ओप्पो ने काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट की एक फ्लैगशिप लेवल को लेकर और फाइंड एक्स सीरीज दो साल बाद पाकिस्तानी मार्केट में एंट्री कर रही थी। और इस फोन को यूज़ करने के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये जो चाइनीज ब्रांड अपनी क्वालिटी को इंप्रूव कर रहे हैं एक flagship level mid range segment में, इनकी इंप्रूवमेंट मुझे फील हुई। और ये award best flagship phone of the year Mastech की choice goes to Oppo Find X2 Pro अपनी बिल्ड और बाकी सारी चीज़ों के हिसाब से कैमरा सेटअप भी अच्छा मिला, फील आई कि यार मैंने कोई Flagship फ़ोन पर पैसे लगाए हुए हैं। और भाई आते हैं अपनी सेकेंड लास्ट कैटेगरी की तरफ, मोस्ट इंपॉर्टेंट रही है इस साल। और इस साल uh, हमने देखा कि जो ये मिड रेंज सेगमेंट है इसमें इस ब्रांड की तरफ से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट भी मिली, ऑल्दो उतना इम्प्रूव नहीं किया जो कि मेरी एक्सपेक्टेशन थी, but seriously this mobile phone brand in quarter three या क्वार्टर फोर भी आप 2020 का कह सकते हैं, जिसने ब्लोन आउट किया मार्केट को, जिसने सबसे ज़्यादा टैक्स पे किया, सबसे ज़्यादा डिवाइसेस को इंपोर्ट किया। अब ये कैटेगरी है best emerging brand of the year Mastech choice under thirty K। कौन सा ऐसा ब्रांड है जिसने 15 से तीस हजार रुपए की रेंज के अंदर हमें नंबर ऑफ वैरायटीज प्रोवाइड की और जिसने इंप्रूवमेंट करके दिखाया और हर दूसरे बंदे के हाथ में नजर आया, वो है इन्फिनिक्स। और ये अवार्ड भी जाता है भाई इन्फिनिक्स को, जिसने काफी इंप्रूवमेंट की हर कैटेगरी में, लेकिन टिल now Infinix को अपने सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन पर काम करना है, कैमरा ऑप्टिमाइजेशन पर काम करना है, इमेज प्रोसेसिंग, पोस्ट प्रोसेसिंग पर काम करना है और साथ के साथ और मजीद प्राइस स्ट्रेटेजी को सेट करना है। I hope 2021 में इन्फिनिक्स जो है वो मजीद काम करे, हमारे सजेशन को माने, बट सीरियसली ये डिजर्व करता है, मोस्ट इमर्जिंग ब्रांड रहा है अंडर थर्टी के। बात करते हैं अपनी अगली कैटेगरी की। अब अगली कैटेगरी भाई थोड़ी सी डिफरेंट है। डिफरेंट इसलिए है कि एक तो इमर्जिंग ब्रांड है अंडर थर्टी के, लेकिन ओवरऑल पूरी पाकिस्तानी मार्केट में इस साल कौन सा ऐसा ब्रांड है जिसने बहुत ज्यादा फेम कमाया, जिससे जो बहुत ज्यादा पॉपुलर रहा। ऑलरेडी ऑडियंस बता चुकी है बाकी सारे ब्रांड्स को कि भाई ऑडियंस अब क्या एक्सपेक्ट करती है, आप लोगों से प्राइजेस एक्सपेक्ट करती है, स्पेसिफिकेशन एक्सपेक्ट करती है और साथ के साथ भाई कुछ कैमरा सेटअप्स को भी एक्सपेक्ट करती है। और डिफरेंट प्राइस सेगमेंट्स में इस ब्रांड ने इस साल सबको टफ टाइम देने की कोशिश भी की और किसी प्राइस ब्रैकेट में तो वन एंड ओनली ये ब्रांड रहता है। और ये कैटेगरी है best emerging brand of the year of Pakistan. अब ये mastech की तरफ से भी कह सकते हैं, mastech की टोटल फैमिली की तरफ से कह सकते हैं, और ये एक रियलिटी है। जब भी ऑफलाइन मार्केट जाए तब भी आपको सेल्स में डिफरेंस देखने को मिलेगा। इवन दो इस ब्रांड की हमें लिटरली कुछ छह महीने आठ महीने पहले किसी भी मार्केट में शायद एक दो दुकान मिलती थी जहां एक काउंटर पड़ा होता था, और अब हमें हर मार्केट में दो से तीन दुकानें मिलती हैं, हर दुकान पर स्टॉक भी देखने को मिलता है। और वो अलग बात है कि कई बार ऐसा होता है कि हफ्ता हफ्ता पंद्रह पंद्रह दिन स्टॉक नहीं होता, लेकिन ये ब्रांड जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूव कर रहा है। Best emerging brand of the year goes to Xiaomi. Undoubtedly Xiaomi ने भाई पंद्रह हजार, बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, पैंतालीस हजार, साठ हजार, सत्तर हजार flagship level Poco F two Pro, M I ten के साथ बहुत सी डिवाइसेस लॉन्च की और भाई उस बिजनेस को भी आहिस्ता आहिस्ता ग्रो किया। ऐसे ही कुछ आईओटी प्रोडक्ट्स के अंदर भी काफी ज्यादा एंट्री की, लेकिन उसमें रियल भी थोड़ा सा एग्रेसिव रहा, लेकिन उसकी हमने कोई ट्रॉफी नहीं रखी खैर।
लेकिन भाई most emerging brand, most famous brand of Pakistan in 2020 from Mastech goes to Xiaomi. Congratulation Xiaomi, आप इस साल मेरे मोस्ट फेवरेट ब्रांड रहे हैं, लेकिन भाई next year you have to do something else. आपको और मजीद अच्छा करना है अपने आप को, बाकी सब ब्रांड्स को भी करना है, ताकि भाई लोगों को अंदाज़ा हो सके कि ब्रांड्स हमारे पैसों से क्या कर रहा है। और मैं ये कहता हूं कि भाई जो नेक्स्ट ईयर है ना वो काफ़ी अग्रेसिव होगा। तो congratulation Xiaomi, congratulation all of those brands जिन्होंने अवार्ड लिया। लेकिन भाई इसका मतलब ये नहीं है कि मैं दूसरे ब्रांड्स को नीचा दिखाना चाहता हूं, ऐसा कोई सीन नहीं है। सब ब्रांड्स अपने अपने यूजर्स के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में हमारा इन्फ्लुएंसर्स का काम यह है कि भाई हमने एक्चुअल में बताना है कि भाई क्या प्रोडक्ट है, कहाँ इंप्लीमेंट कैसा किया गया है, कहाँ नहीं किया गया, कहाँ इंप्रूवमेंट है, कहाँ नहीं। और अगर हम इन्फ्लुएंसर ना होते तो शायद ये इंप्रूवमेंट्स भी ना होती। तो इसके लिए भाई लाइक करो और ऐसे ही 2021 में हमें सपोर्ट करो। तो ये थे मेरे smartphone award of the year 2020। बहुत से फोन लॉन्च किए गए, बट चॉइसेस बड़ी लिमिटेड थी कहीं कहीं पर, और कहीं कहीं पर नंबर ऑफ चॉइसेस अवेलेबल थी। अब बात करते हैं कुछ गिव अवे की। और भाई बहुत से लोगों का शुक्रिया जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, और ऐसे मास्टेक चैनल को जैसे आप सपोर्ट करते हैं ऐसे ही अपने mastech dot P K website को भी सपोर्ट करना है। और अगले साल हम लोग को दिखाना है कि भाई आप हमारी कम्युनिटी का हिस्सा हो, आप लोग भी ग्रो कर रहे हो और हम भी ग्रो कर रहे हैं। फाइनल गिव अवे विनर्स की बात करते हैं तो पहला गिव अवे विनर है उमर नवीद, जिनका जीमेल एड्रेस ये है और इन्होंने विन किया है एक सरप्राइज गिव अवे। उमर नवीद, आपका जीमेल एड्रेस सामने आ रहा होगा और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो you have to contact on mastech community at the rate of Gmail dot com. अगला विनर है अब्दुल हादी। अब्दुल हादी का भी जीमेल एड्रेस सामने शो हो रहा होगा और हमने ये रैंडमली जो है जीमेल के थ्रू निकाला है, इनको जीमेल के थ्रू हम कांटेक्ट भी कर लेंगे। तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशन अब्दुल हादी, उमर नवीद, आप वो पहले दो विनर हैं जिन्होंने सरप्राइज गिव अवे, गिव अवे मैं नहीं बताऊंगा क्या है, जब आप खोलेंगे तब आपको एक्साइटमेंट का पता लगेगा। और अब बात करते हैं कुछ तीसरे विनर की। तीसरे विनर या तीसरी विनर, पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम लोग किसी लेडीज को भी यहां पर अनाउंस कर रहे हैं गिव विनर, वो है जैनब, जिनका ईमेल एड्रेस सामने आ रहा होगा और आपने इसी ईमेल एड्रेस से हमें मेल करना है ताकि हम वेरीफाई कर रहे हैं कि आप ओरिजिनल पर्सन हैं। हमारे उस ईमेल के रिप्लाई में ही रिप्लाई करना है जो हम आपको ईमेल कॉन्टैक्ट के लिए करेंगे। और लास्ट जो गिव अवे विनर है, चौथा विनर है, वो है मोहम्मद गुलफाम, जिनका जीमेल एड्रेस मोहम्मद गुलफाम one six seven at the rate of Gmail dot com है। Congratulation to all of you winners, और अल्लाह पाक ऐसे ही आप लोगों को खुश रखे, ऐसे ही आप पार्टिसिपेट करते रहें और अगले साल मजीद हम गिव अवेज लाते रहेंगे और top fan of the week भी जो है दो दो स्टार्ट हो जाएंगे। सो मुझे लगता है कि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है और इस साल को कवर करने के लिए ये टाइम शायद थोड़ा था, इससे ज़्यादा लंबी भी बन सकती थी, ज़्यादा डिटेल भी हो सकती थी, लेकिन ओवरऑल मैंने कोशिश की है कि सारे कंटेंट को कम टाइम में कवर कर लिया जाए। सो आज की वीडियो में इतना ही है, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। और अगर आप ये वीडियो 2021 में देख रहे हैं या 2021 के पहली जनवरी को देख रहे हैं तो भाई हैप्पी न्यू ईयर, और उससे पहले देख रहे हैं तो आने वाला हैप्पी न्यू ईयर। सो पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।